जय हिंद फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे channel agriculture point में। और दोस्तों मैं लेकर आया हूं bsc agriculture 2nd semester का जो पेपर होना है Fundamentals Of Plant Pathology का, उसके objective questions लेकर आया हूं। ये दोस्तों वीडियो का पार्ट थ्री है। यदि पार्ट फर्स्ट और सेकंड को आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ा हुआ है, वहां से आकर देख सकते हैं, क्योंकि उसमें भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन परीक्षा की दृष्टि से पड़े हुए हैं। तो चलता हूँ क्वेश्चन नंबर एक की तरफ। पादप रोग विज्ञान के जनक हैं तो फादर ऑफ पादप रोग विज्ञान, तो ये दोस्तों एंटोन डी वेरी हैं फादर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, फूल गोभी में ब्राउनिंग किससे होता है? तो फूल गोभी में ब्राउनिंग जो होती है बोरान की कमी से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, फूल गोभी में व्हिपटेल बीमारी किससे होती है? तो दोस्तों मॉलिब्डेनम की कमी से होती है। दोस्तों ये चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करना बिल्कुल ही ना भूलिएगा, क्योंकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी और उनका भी फ़ायदा हो सकेगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आलू का पछेती झुलसा का कारक है, तो लेट ब्लाइट का कारण कौन है? फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक कौन हैं? तो दोस्तों लुइस पाश्चर है सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बाजरे में डाउनी मिल्ड्यू किसके कारण होता है? तो डाउनी मिल्ड्यू जो होता है स्क्लेरोस्पोरा ग्रामिनिकोला के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, गेहूं के काले रतुआ का कारक जीव है, तो काले रतुआ का पक्सीनिया ग्रामिनिस टिटिसाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पेनिसिलिन प्रतिजैविक की खोज किसने की थी? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है, सभी लक्षणों और संकेतों का योग क्या कहलाता है? तो सभी लक्षण और संकेत का योग जो होता है दोस्तों वो सिंड्रोम कहलाता है। दोस्तों वीडियो को लाइक करते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे मुझे बहुत सारा मोटिवेशन मिलता है और नई-नई वीडियो लाने का अवसर आपको प्राप्त होता रहता है। चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बंगाल फैमाइन कब आया? तो बंगाल फैमाइन सन उन्नीस सौ तैंतालीस में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बोर्डेक्स मिक्सचर की खोज किसने की थी? तो बोर्डेक्स मिक्सचर की खोज मिलार्डेंट ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रोगजनक बनने के लिए रोगजनक की सापेक्ष क्षमता क्या कहलाता है? तो रोगजनकता कहलाती है। Very most important question. Next question आता है, किसी प्रवृत्त रोगजनक द्वारा संक्रमित करने का स्तर क्या कहलाता है? तो उग्रता कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है, विषाणु कणों का क्रिस्टलाइजेशन सर्वप्रथम किसने किया था? तो किसने किया था? सन उन्नीस सौ पैंतीस में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, पपीता का मोजेक रोग किसके कारण होता है? तो सन ये दोस्तों इसमें विषाणु जनित द्वारा होता है पपीता का मोजेक रोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, विश्व में प्रथम ट्रांसजेनिक पादप के पादप के रूप में किस पौधे को विकसित किया गया? तो तंबाकू को विकसित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पौधों में खोजा गया पहला जीवाणु जनित रोग। तो नाशपाती में फायर ब्लाइट जो है पौधों में पहला जीवाणु जनित रोग था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सामान्यतः विषाणु बने होते हैं। तो सामान्यतः जो विषाणु होते हैं वह न्यूक्लिक एसिड एवं प्रोटीन्स के बने होते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक करते रहिएगा और दोस्तों के पास शेयर करते रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, प्रणालीगत कवकनाशी की खोज किसने की थी? तो दोस्तों किसने की थी? वान सेमलिंग एंड कुल्का ने सन उन्नीस सौ छाछठ में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बंगाल का अकाल किसके कारण आया था? तो बंगाल का अकाल जो होता है बंगाल फैमाइन के नाम से जाना जाता है और यह चावल के ब्राउन लीफ स्पॉट के कारण आता है। दोस्तों स्क्रीन पर आपको वीडियो का पार्ट वन और सेकंड दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करके आप पार्ट फर्स्ट और सेकंड को देख सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।